Hello friends, welcome to your own channel Dailystock. तो यहाँ पर V-Mart रिटेल के Q3 के नंबर्स आ चुके हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे कंपनी ने क्वार्टरली और ईयरली बेसिस पे कैसा परफॉर्म किया है और आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में हिट द बेल आइकन. तो सबसे पहले अगर हम देखें तो रेवेन्यू में 105% का इंक्रीमेंट है क्यू ऑन क्यू बेसिस पे, मतलब पिछले क्वार्टर से अगर आप कंपेयर करते हो तो इस क्वार्टर में 105% का ग्रोथ बताया कंपनी ने और 692 करोड़ का रेवेन्यू किया है। प्रॉफिट अगर आप देखोगे कंपनी का तो 57 करोड़ का प्रॉफिट है इस क्वार्टर में, जबकि पिछले क्वार्टर में 14 करोड़ का लॉस था। तो क्वार्टरली वाइज कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। अब यहाँ पर रेवेन्यू देखें ईयर ऑन ईयर बेसिस तो 47% का इंक्रीमेंट है, मतलब पिछले दिसंबर के क्वार्टर से ये दिसंबर के क्वार्टर को कंपेयर करते हो तो 47% की ग्रोथ बताई है और नेट प्रॉफिट में 21% की ग्रोथ बताई है। तो ओवरऑल कंपनी के रिजल्ट्स काफ़ी शानदार आए हैं। ईयरली और क्वार्टरली वाइज कंपनी का रेवेन्यू भी इंक्रीज हो रहा है और नेट प्रॉफिट भी इंक्रीज हो रहा है। अब यहाँ पर फाइव ईयर हाई की बात करें तो 4848.80 रुपीज़ का इसका फाइव ईयर हाई है और करंटली 3693.45 पे ट्रेड कर रहा था और आज ये 0.28% अप था। बट जैसे कि रिजल्ट्स काफ़ी शानदार आए तो ये शेयर कल आपको अच्छी खासी ओपनिंग दे सकता है, अच्छा खासा ही ऊपर जाते हुए आपको दिख सकता है। तो अगर आपने सोचा है इसमें ट्रेड लेने का तो आप इसमें ट्रेड ले सकते हो। आई होप आपको V-Mart के रिजल्ट समझ में आ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please like and share and subscribe our channel. और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you.